देखिए, इस वीडियो में मैं आपको godan serial के बारे में एक दो चीजें बताऊंगा। munshi premchand की पुस्तक गोदान पर बनी फिल्म जो लगभग साढ़े चार घंटे की है, जिसे सन 2004 में तहरीर नाम से प्रकाशित किया गया था, जो गुलजार साहब ने बनाई। दूरदर्शन की प्रस्तुति godan serial एक बहुत ही अच्छी पटकथा है, जिसे आपने कहीं ना कहीं सुना होगा। इस फिल्म में मुख्य किरदार होरी नाम का एक किसान है, उसकी पत्नी धनिया, उनके तीन बच्चे गोबर, सोना व रूपा हैं। ये सीरियल गांव के किसान की दुर्दशा, उन पर लगते सूत पर सूत, खेती के साथ साथ वहां के अन्य गांव वाले रिश्तेदार, पंडित ठाकुर से लेकर शहर के जमींदार, लेखक, साहूकार के चरित्र को दिखाती है। इस मूवी में ऐसे कई सीन आएंगे जो आपकी आंखों से खुशी के आंसू निकलने के लिए मजबूर कर देंगे। कुछ तो ऐसे सीन होंगे जो आपको रुला भी देंगे। यकीन मानिए, ये आपके दिल के भीतर चोट करेगी, वह अंदर से ऐसा विचलित कर देगी कि आपके अंदर एक ही पल में खुशी, दुख, क्रोध, दया और कई भावनाओं के साथ प्रवेश होगा। जब मैं ये फिल्म देख रहा था तो यकीन मानिए ये फिल्म मुझे अंदर से झंझोड़ती चली गई। इसमें होरी की भूमिका पंकज कपूर साहब ने की है, वह धनिया का किरदार सुरेखा सीकरी जी ने निभाया है। ये सीरियल फिल्म से ऊपर की चीज है जिसे आपको जरूर से जरूर देखना चाहिए। ये सीरियल आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा जो तहरीर नाम से है। तो अब मैं अपनी बात यहीं खत्म करता हूँ। आपने मुझे इतना समय दिया, thank you, thank you so much.